हेलो गाइज वेलकम मैं नो ब्लोग और आज हम करने चाहा रहे हैं 45 इंच तैयार सूट कटिंग तो इसके लिए और इसका गला है बैक 6 इंच का तो सबसे पहले हम सोल्डर लेंगे 6.5 इंच और मुड़ा जितरा हम सोल्डर लेते हैं उससे हम आदा इंच बढ़ा के मुड़ा लेते हैं तो हमने अगर 6.5 सोल्डर लिया है तो हम मुड़े लेंगे 7 इंच अब हम अपना चेस्ट का निशान लगाएंगे तो इस सूट की चेस्ट तयार करनी है हमें 10 तो हम इस यह हम 4 फोल्ड कर रखा है 4 फोल्ड के साब से 10 इंच अब हम मुड़े से 8 इंच पर हम फिटिंग का निशान लगाएंगे कमर का और उसके 7 इंच पर नीचे लगाएंगे हिप का तो यह हमारा फिटिंग का निशान लगके तयार हो गया है अब हम आगे दो इंच एक्सट्रा मार्जन लेंगे यह हमारा फिटिंग का निशान था दो इंच एक्सट्रा लेके जहां से हम कटिंग करेंगे यह हमारा मार्जन हो जाएगा हम तीनो निशान के साथ में दो इंच एक्सट्रै ले लेंगे कपडा अर तीनो निशानों को अब हम इनको मिला देंगे इस परकार से हमारा फिटिंग का निशान बिल्गूल तयार हो गया है अब हम शोट के लेंथ देखते हैं लेंथ कितना तो हमें 45 तेयार करना है नीचे से बिलकुल सेंटर कर लेंगे क्योंकि थोड़ा सा कपड़ा तेड़ा मिड़ा है इसके बाद हम इस कपड़े के जितना हीप था उसे हम आदा इंच एक्सटरा नीचे का पल्ला थोड़ा एक्सटरा लेते हैं आदा इंच यह मुड़े की हम गोला ही देदेंगे और यह फ्रंट पार्ट है तो फ्रंट पार्ट में हम एक इंच डीप कटिंग देते हैं तो जो हमने 6,7 इंच का निशान लगाया तो उसे एक इंच अंदर की तरफ मुड़े का निशान लगा देंगे तो यह हमारा दूसरा जो निशान है यह डीप कटिंग का निशान हो गया तो इस परकार से फ्रंट पार्ट का निशान विल्कुल रडी हो गया अब हम इसके कटिंग करते हैं इस परकार से हमारे कटिंग मिल्क तयार हो गई है हमें सेम फिटिंग का निशान दूसरी तरफ छापने के लिए हम अपनी सीजर का उपयोग करेंगे और जो अमारे निशान थे उसकी नोक सामने रखके और दूसरी तरफ हम चाक सा निशान लगा देंगे इस परकार से हमारे फिटिंग के निशान दोनों तरफ दिखाई देने लगेंगे अब हम इनको मिला देंगे जिससे की सूट हमारा टेड़ा नहीं जाएगा और निशान बिल्कुल परफेक्ट लगते हैं सेम ऐसे हम बैक पार्ट कटिंग करेंगे बिछा के कपड़ा और फ्रेंट पार्ट को बैक पार्ट पर रख देंगे और यह हमने सेकंड पार्ट के वे कटिंग कर ली है यह हम प्रेंट पार्ट के डीप कटिंग का जो निशान लगाया था हमने दोनों पार्ट कट करने के बाद हम अंदर वाले फर्ट पार्ट का डीप कटिंग करते हैं थे क्यों विडियो कैसा लगा प्लीज लाइक से सब्सक्राइब